यूनीट 4 एवर आमरा कोडिलेट जमेट्री स्टार्ट कोच्ची यूनीट 4 2021 एर 2018 आर 2020 फूल क्वेस्टेन पेपर सॉल्फ कोरे एई चैनेले अल्रेडी अप्लोट कोरा होएचे जोदी वीडियो टी देखो नी आवो सोई देखवे लिंक डेस्केप्शन एद्यावार होएचे एई पेपर गुलो सॉल्फ कोरे गेले पोरिक्खा भालो होब देई यूनीट 4 कोडिनेट जमेट्री तेव पांस्टा क्वेस्टेन थाके एई क्वेस्टेनेर मार्क्स गुलो होचे फाइब मार्क्स कोरे सो लेट्स स्टार्ट यूनीट 4 आमादे एई अंकोटाय डेखो की बोलचे दूट्यो लाइन आचे थूदा ओरिजिन और ओई दूट्यो लाइन एई एक्ट लाइन दावा आचे एई लाइन तर्षाथे 45 डेगरी एंगल बानाचे तो सबर प्रत में आमना जेटा कोर्वो आमना डाग्राम टर एके नेवो दाखो एक्ट लाइन दूट्यो लाइन य इक्वेशन नम्रो लाइन दूट्यो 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 लाइन तो एई थर्ड लाइन टा कट कोच्छे और एई लाइन टा होच्छे LX प्लस MY प्लस N इस इकल्स टो 0 एटा नांजिलां तीन नांबर एकोडिंग टु प्वेस्चेन एखाने दावर होच्छे जे एई लाइन टार साथ है एई फर्स्ट लाइन और सेकेंड लाइन दुटोई 45 डिग्री अंगल बनाच्छे ओके एवार नेखो एई जे अट्रेंगल होएगा चे ना एई तीन्टे लाइन लिए जोदी ट्रेंगले एटा 45 डिग्री एटा 45 डिग्री होए ताहले एई एवार आमना अंकोटा शुरू कोर्भू और आमादेर बेर कोट्ट्य हावे एई दुट्यो लाइन पेर अफ स्ट्रेट लाइन एक्वेशन ओके द्याको आमना की कोर्भू आमना लिग्भू लेट यज इकल्स तो म1 एंड य इकल्स तो म1 एंड यज इकल्स तो यज इकल्स तो म2 एंड वी देर तु स्ट्रेट लाइन दिया पासकूर्चे okay through the origin which makes an angle which makes an angle of 45 degree with the straight line lx plus my plus n equals to 0 एटा हच्चे नम्बर 3 एटा छेलो 1 एटा छेलो 2 okay तो basically आमीजेता दाइग्राम टा आकबो आमरा आकार करें आमरा लेखा बुलो लिखबो एई लेखा टा किन्तु अमार पुरो एई क्वेस्चेन अठेके इन आमार होए छे जेटा द्यावा आच्छे जे दूटो लाइन ओर इजिन तेके पास कोच्छे और 45 डिग्री अंगल बान अच्छे ए द्याओ लाइनेर अमरा लिखते बरबो ओके तो आमता स्रावर पॉरो रथायवा ग्षा है अममेर पुरो नाहितिए लाइनेर अ मैदा लिखघिक ठीछ डैको। 3 तिन नम्मर जे लाइन टाचे से लाइन टाच स्लोग पतो देखो LX plus MY plus N 0 देवा चे एखांटे के अम्रा एटाके लिखते ही परी MY is equals to minus LX minus N मने Y is equals to minus LX minus N divided by M that means Y is equals to minus L by M into X minus N by M सो एक्सेर जे कोईफिशेंट आ रोए छे शेटाई किन्तो अमाने स्लोप हाई तो स्लोप ओप 3 के होगे रहतो माइनस L by M स्लोप अम्रा जानी जे एंगल कोतो रोए चे लाइन नमबर 1 & 3 अर मुद्या अंगल अचे 45 degree तो आमना चे कुनो अक्ता अंगल का निये 10theta तो वेर कुट ते बागो तो अमी एक्हने रिप्ची ए पर लाइन नमबर 1 & 3 1045 degree theta अचे 45 1045 degree is equals to M1 minus slope of 3 minus R by M divided by 1 plus M1 into minus L by M अबर अम्रा जानी 1045 1 तो अचे के simplify कुनो लिखते बागो तो इस इंप्लाइस 1 is equals to M1 plus L by M अर अचे बागो जा में आमादे निचे 1 minus M1 into L by M इस इंप्लाइस 1 is equals to cross multiplication L C M निये आमना cross multiply कोची अचे M into M1 होए जाबे प्लास L निचे रेम टा केटे जाबे निचे के एटा होए जाबे M minus M1 L डाको दूटो निचे रे M रोचे cancel out होए जाबे एखां तेके cross multiply कोची आम रापे जाबो M into M1 plus L equal to M minus M1 into L okay एबार एखां तेके M1 टा कमान डिची तो M1 कमान डिले एखां तेके M पाबो और एई M1 L एडिके अचे प्लास होए जाबे तो एटा होए M plus L equal to M minus L m1 equal to M minus L by M plus L एबार किंचू आम्रा लाइ लाइन नमबर 2 & 3 जो जो चुणा चे प्लाइन योजाबos कारण आम्रा जानि जये line number 1 & 2 are perpendicular to each other so their product of their gradient equal to minus 1 okay so हम रहा एखाने लिशची here line number 1 and 2 are perpendicular to each other perpendicular to each other so product of their gradient product of their gradient equal to have a minus 1 that means m1 into m2 is equals to h minus 1 this implies m2 is equals to h minus of 1 upon m1 even m1 एर मान्त आमने अल्रेदी पे गेची एखाने गोश्ची देवो तो एके शिलो m1 m minus l by m plus l ठीक उल्टोटा होई जावे m plus l by m minus l तो एखाने आमने लिखते परों this implies m2 is equals to minus of m plus l by m minus l okay पे गेची एमना m1 पे गेलम m2 पे गेलम एबार जेटा आमा देर बेर पॉच्चे हावे आमा देर ओई पेर अप स्टेट लाइन बेर पॉच्चे हावे okay so equation of pair of straight line pair of straight lines y minus m1 x into y minus m2 x equal to 0 okay इबार अम्रज इता कुर हो एकाने multiplication कुरे देपो इधी तो factor है इता हो जावे y square minus m1 plus m2 into x minus minus plus m1 into m2 x square equal to 0 this implies y square minus m1 m2 मान आमना अल्रेडी बेर पॉच्चे ही आमना पॉट कोरे जाबो okay so एकाने आमी लिख्चे m1 होच्चे कातो m minus l by m plus l आर m2 होच्चे कातो minus of this मने minus टा एकाने लिख्चे एका होच्चे m plus l by m minus l into x plus m1 into m2 m1 होच्चे m minus l by m plus l आर m2 होच्चे minus of m plus l by m minus l into x square equal to 0 चेस्ट सिंप्लिफाई कोरे नो तो आमना आमसर्ट के जाबो एका होच्चे y square minus निचेर पाटे लिख्चे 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 m plus l into m minus l अप्पर एर पाट्टा m minus l whole square आर एकाने होच्चे m plus l whole square ओके this into x plus plus minus minus होच्चे लिख्चे और m minus l m minus l cancel out होच्चे m plus l m plus l cancel out होच्चे तो एका होच्चे minus x square equal to 0 आर हो हालो कोरे simplify को एका होच्चे y square minus e m minus b whole square minus e plus b whole square आर okay we can use the formula एका होच्चे m square plus l square minus 2 ml minus एका तो तींटे positive होच्चे तो होच्चे m square minus l square minus 2 ml divided by निचे एका a plus b into a minus b whole square a plus b into a minus b formula आच्चे a square minus b square एटा होच्चे m square minus l square into x minus x square equal to 0 एवार गेटा कोर्गों आमने जाको opener पाट्टाइक इन्तू होच्चे आमने एटा होच्चे m square minus m square plus l square minus l square तो एटा होच्चे y square minus minus 2 ml माने minus 4 ml माने minus 4 ml तो एखाना होच्चे plus 4 ml x नीचे पाट्टार होच्चे m square minus l square minus x square equal to 0 एबाट जेता कोर्गों cross multiply कोरेगों एटा होच्चे जावे l square minus m square into x square तो k आर एखाने की होच्चे 4 lm x minus l square minus m square into y square equal to 0 नेखो सुधू एटा minus टा कमन निये निलाम तर पर cross multiply कोरेगे चे एटा होच्चे एटा होच्चे एटा होच्चे एटा होच्चे l square minus m square कमन चोलाच्च निये नाम एखान्ते के पाच्ची आम x square एखान्ते के पाच्ची minus y square plus 4 lm x equal to 0 एखान्ते के पाच्ची एटा होच्ची एटा होच्ची आमादेर किन्तु एटा ही पूफ करार ग्यावाच्ची एखेनाव एटा प्यारररर ख्र्खानर एट अहाररर रपС्टेट लाइट है तो प्रोथ में देटा आम्रा कॉर्वो आम्रा लिखे निच्छे गिवेन एक्वेशन इस की ड्यावर होए छे 5x2-6xy plus y2 is equals to 0 एक्वेशन नम्रा 1 तो अम्रा स्वाले सा इक्वेशन एक्वेशन तके हौड़र जेनरल एक्वेशन एक्वेशन आफ सेकंड डग्री क्य Hoş it दाखो एक्स स्क्वार प्लस 2HXY प्लस BY स्क्वार एक्वाल टो 0 ओके एटा पासिंग थू और जे नाचे ता इन अमरा एधरो ने पासिंग फ्रू और जे सकेंड डिगर एक्वेशिंग शेटा निया चे दाखो एखाने अम्रा कंपेर कोडले पाबो कोईशिंटगे फ्रू गुलो गॉम्पेर कोड़ो एक्स स्क्वार कोफिशिंट 5 एखाने ऐ इखाने ऐ रही इउक्स टो फ्रू अच्य फ्रू एच और 2HXY एखानक्चे माइनस 6xy plus y square equal to 0 एटा के हम एक टू simplify कोरे लिखो 5x square minus 5xy minus xy plus y square equal to 0 लिखा जाए इबर एटा के ज़िए फैक्टोराइज करू ता हो लेगा आको पावे की 5x कमन ही नो एटा है जावे x minus y एखंते के minus y कमन ही नो आवे x minus y equal to 0 इस इंप्लाइज एटा कमन चोले है जो एटा हचे 5x minus y equal to 0 so the lines represented by this equation represented by equation number one की की लाइन आचे रहे तो वर एटा होच्चे x minus y equal to 0 एटा लाइन होच्चे and 5x minus y equal to 0 एटा होच्चे another line तो एटा एक्टा आमादे रांसर होच्चे and एट रिप्रेजेंट्स आप पेयर अफ स्ट्रेट लाइन कारोण वो एट लाइन ता थे क्या आम्रा दूटो एक्वेशन पेहे गेलां ओके सो एट्स प्रूट एबार देखो की बोलेच्चे जे find the angle between them तो आम्रा जो जी धोरे नेवो जे theta is the angle तो लिगो आम्रा लेट theta with the angle between them तो theta जो दी angle होए ताहले tan theta की होँ tan theta equal to okay I hope it works again not working okay my god it will not work anyways tan theta is equals to 2 into root over of hs1 minus ab by a plus b it's hanging almost all the time तो एटा हावे राखो ab h र माना किन्तू बेर कोरी रेके चे एटा हच्छे 5 राखो 5 or 1 a minus 3 वो शे राखो so tan theta is equals to a plus b छी राखो 2 into root over of hs2 minus b minus 3 whole square minus a b ab 5 into 1 okay so it राखो 5 into 1 divided by 5 plus 1 so it will be 2 by 6 into root over of 9 minus 5 means 1 upon 3 into 4 which is root over of hs2 this is 2 by 3 so theta is equals to tan inverse 2 by 3 this is one of the answer okay okay question number 15 एक नियामा देर बोल चे pair of a straight line joining the origin to the point of intersection of the parabola by the straight line y is equals to mx plus c is at right angle c plus 4 a m अच्छे 0 एटा देखाते हाभी तो शौबर प्रोथो में डाइग्राम टा एके रिच्छी जाते बूस्ते शुभी दे हाभी एटा होचे एक्टा पैराबोल एटा नान बिला number 1 ओके एटा होचे एक्टा लाइन y is equals to mx plus c एटा equation number 2 एटा y square is equals to 4x अचे प्रोड एवर एक्टचे एक्टा लाइन I want to draw yes from here I want to draw a line it's not यह प्रावी एल देरो टो लेकर प्रावी एल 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 फ्र लेवर्व इए यह लेवीड़ एल खंड कर अए लेवास we are drawing a line like this okay okay so aamma bear bolche, eta ukche, origin and a angle to have a 90 degree a parabola and a liner intersection is the condition of the right angle, eta 0, c plus 4 a pair of straight line joining the origin to the point of intersection here is the point of intersection is the point of intersection okay, this time we are going to learn the interactive formula we are going to learn the line origin to the point of intersection we are going to learn the formula formula tae ki ga hai formula hoche making making homogeneous homogeneous equation number 1 with the help of line number 2 okay, this is line number 2 y is equals to mx plus c so y minus mx is equals to c and y minus mx by c is equals to 1 so we can put 1 where required so parabola is y square is equals to 4ax okay, so we can write it like y square is equals to 4ax into 1 that is 4ax into y minus mx by c okay, now this implies y square is equals to 4ax y minus 4am x square divided by c cross multiply cross multiply c y square is equals to 4ax y minus 4am x square equal to 0 it is a pair of straight lines of the intersection of the intersection of 1 and 2 of the intersection of 1 and 2 right? so here here dhaekho ki dawa ache jhe right angle hawe jodhi eta hawe so so aam ga likte pare here these lines will be perpendicular to each other each other if if coefficient of x square plus coefficient of y square is equals to 0 ekha ne dhako coefficient of x square ta ki I am taking this black one coefficient of x square hache 4am ok 4am 4am and coefficient of y square hache c so 4am plus c is equals to 0 this implies c plus 4am is equals to 0 proved? dhaekho eta yamadir proof kutke diya chilu qq question number 16 it a polar equation the ke dawa hoye chhi dhaekho dhaekho e khani aakta line dhawa ache l y r is equals to a cos theta plus b sin theta ar aakta quonic dhawa ache ehi line ta touch kore chhe ehi quonic ta ke jodhi ahi condition ta satisfy kore so aapna ki kore ho the given line is l y r is equals to a cos theta plus b sin theta theta ke dikchi equation number 1 the given conic is x l y r is equals to 1 plus e cos theta eta ke dikchi equation number 2 here line number 1 touches the quonic number 2 2 at a point at a point p alpha sin so equation of tangent equation of tangent equation of tangent at p alpha to the conic number 2 here aame raakho l y r is equals to e cos theta plus cos of theta minus alpha ok एटा के आम ला एक टुशाजी ए लिख्पो ल बाई आर इस इकोल स्टूर छे एकोस थेटा प्लस कोस ओफ ए माइनस बी माने कोस एकोस बी कोस थेटा कोस अलफा प्लस साइन थेटा साइन अलफा ओके ए बार आमरा की कोड़छी एल बाई आर एकोल टू एकोस थेटा कोमन नीच्छे तो आमा देर एखाने थाकबे ए प्लस कोस अलफा आर एखाने थाकचे साइन थेटा साइन अलफा एटा के आमरा दिला हम एकोस नामबर थ्री एखाने थेटा साइन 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 थेट identical होले आमड़ा की कोड़ते बारी आमड़ा coefficient equate कोड़ते पारी ओके सो देखो left-hand side याचे L by R is equals to L by R एधी क्यो हुआ छे that means we can write one by one is equals to cos theta एखाने लिख्ची sin theta okay so cos theta coefficient को एखाने a और b रोई छे okay we should not write here cos theta and sin theta we should write the coefficient of sin theta and cos theta okay okay so what should we write here we should write here coefficient of cos theta that is a and b identical so एखाने होच्चे L by R by L by R equal to cos theta coefficient होच्चे A एखाने sin theta coefficient होच्चे B एखाने cos theta coefficient होच्चे E plus cos alpha और sin theta coefficient होच्चे sin alpha so this implies क्यों हावे राखा एटा होच्चे 1 is equal to A divided by E plus cos alpha B by sin alpha एखाने के आम्रा A और B रोई मांटा पे जागों so A is equals to आम्रा पाच्ची E plus cos alpha और B is equals to आम्रा पाच्ची sin alpha okay now this implies cos alpha क्यों हावे राखा A minus E so we know sin square alpha plus cos square alpha is equals to 1 अटा 2 आच्चे okay So, क्यों आपे? B square plus A minus E whole square is equals to 1. This implies A minus E whole square plus B square is equals to 1. Proof. दखुर, एक्ता ही आपादेर proof कोरर छीलो. Question number 17. एई अंकुटा आमादे general equation of second degree थे के देवा होएचे. एखाने जे equation ता आचे शेटा के आमादे reduce कोरे, canonical form में आनते हावे and बोलते हावे जे एई कोनिक ता. मने की रिप्रेजेंट कोर छी? Okay? की दोहरोने कोनिक? So, let's start. एई जे equation ता देवा आचे, equation ता के आमादे धूर्ची. Question number 1. Comparing Comparing Equation number 1 with the general equation of second degree. General equation of second degree. Second degree equation होच्चे, AX square plus 2HXY plus BY square plus 2GX plus 2FY plus C is equals to 0. So, compare करू. Eka नहीं, X is a अगे किछो नहीं मने वान आचे. Eka नहीं, so A is equals to 1, 2H is equals to 4, X-Y-R coefficient. So, H is equals to 2, okay? Y is equals to 4, not Y, this is B, okay? Yeah, B is equals to 4, G, 2G is equals to 4, that means G is equals to 2. 2F is equals to 1, so F is equals to 1 by 2, and C is equals to minus 15, okay? So, the first thing we do is discriminate way, D is equals to AB minus H square. AB is equal to 1 into 4, 4 minus H square minus 2A square, that is 4 minus 4 equal to 0. This implies D is equals to 0. अचा, D is 0 आचे, ता होले आमरा, बोलते पर्भो जेटा, पैरा बोला होगे. But before that, आमादेर चेक कोटते हावे, जे डेल्टा 0 की ना. Otherwise, जोदी डेल्टा 0 अफ थाप्पे, ता होले, डेल्टा 0 और D 0 means pair of parallel straight line, भा consistent straight line होते पारे. So, आमरा एकाने आगे चेक कोरें इचे, डेल्टा इक्वल टु की होगे, डेल्टा इक्वल टु फॉर्मूला होगे, a, b, c, h, h, z, z, f, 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 okay. एर इचे, डेल्टा की इचे की फॉर्मूला टा, a, b, c, बस 2, 2f, g, h, minus a, f, square, minus b, g, square, minus ch, square. सो बोशिये दाओ A, B, C, A गोलो मान गोलो A होच्चे 1, B होच्चे 4 and C होच्चे minus 15 ओके, सो C होच्चे minus 15 plus 2, F माने होच्चे half, G माने होच्चे 2, H होच्चे आबर 2 minus A F square माने 1 into 1 upon 4 minus B G square माने 4 into 4 square, no G square, 2 square okay, minus C माने, minus 15, H square माने 2 square, इवर एक तो इस्प्लिफा कोरे ने वामरा, so this is equals to 1 for the 4, 4 15 minus 60, plus ETA होच्चे 2 to the 4, ETA होच्चे minus 1 upon 4 and this is 2 to the 4, 4 4 16 and this is minus minus plus 4 15 60, so plus 60 minus 60 cancel out, it will become, we can take the LCM also, 4 4 4 16 minus 1 minus 16 4 64, so this is 16 minus 65 by 4, this is equals to minus of 9 5 1 4, yeah, minus 49 by 4 not equals to 0 hence, D is equals to 0 and delta not equals to 0, so the given quonic represents, represents a parabola, okay, एबर आमर, एई जे पैराबोलर एक्वेशन टा द्यावार होई छे, एटा के रिडूस कोरे पैराबोलर फोर में आनते होगे, okay, so we are going to reduce this equation, okay, देखो, एई जे एक्वेशन नमर 1 टा द्यावाचे न, एटा क्यामरा रिडूस कोरे लिपो, so the given equation number 1 can be written as, can be written as, की भावे लिखते बार होगो दैखो, एटा होए जब ए, x plus 2, एक इंटे टाम मिले, x plus 2y whole square, x plus 2y whole square is equals to, एगोलो के राइट साइडे पाथिये देवो, minus 4x minus y plus 15, minus 4x minus y plus 15, so, एबर आमरा जेटा कोर्वो, एक्टो निजेट थेके, element एड़ कोर्चिये, x plus 2y plus lambda whole square equal to, एकाने x common थाक्लो, एकाने minus 4, एकाने plus y निला, एकाने minus 1, एकाने, आमरा प्लस 15, तो राखें, आच्छा, एबर देखो, जेटा कोर्चिये, शेटा होच्चिये कि, एई ल्यामरा टा एक्टो एक्स्ट्रा एक्ट कोर्चिये, तो एकान थेके, आमरा एक टाम भूलो की पावो, ल्यामरा स्क्वेर पावो, जेटा constant आवे, शेटा एकाने चोले आशुपे, एबर आर एक्टो टाम पार भो, जेटा होच्छे, 2A भी ते कुनो टाम आशुपे ना, जिस माल्टिप्लिकेशन, 2BC, माने, 2 इन्टो 2Y इन्टो ल्याम्डा, एक्टो टाम पावो, आर एक्टो टाम की पावो, 2X लैम्डा, ओके, एक्टो टाम आम्डा एक्टो लिखे देच्छे, एक्से साथे लिख्ची, प्लस 2X, वाई एर जाये गाता ही लिख्ची, आम्डा, प्लस 4 लैम्डा, जेटो वाई कॉमन, ओके, आर, एर जेटा कॉर्गो, एह जे एक्टो टाम आच्छे, एक्टो टाम्डा, लिख्ची, आर एक्स टाम्डा, एक्स प्लस 2Y, प्लस लैम्डा, एक्टो जेटो, एंड, x into 2x हावे na x कमान आचे 2 lambda हावे okay so x into minus 4 plus 2 lambda plus y into 4 lambda minus 1 plus lambda square plus 15 equal to 0 एग दुटो line will be perpendicular to each other कोख़न perpendicular हावे if product of product of their gradient product of their gradient equals to minus 1 okay एबर जे कास्टा कोड़वो सेटा होच्चे जे एखान थेके आमर एई दुटो लाइने gradient बेर कोड़वो दाखो एई लाइन तर gradient की हावे एई लाइन तर gradient की हावे एई लाइन तर gradient जोदी आमरा बेक कोरी तो एखान्ते के आमरा कीपा वो एखान्ते के ग्रेट पे विला minus half और एई लाइन तर gradient की हावे दाखो y is equals to xr coefficient so this will be 2 lambda minus 4 divided by yr coefficient that is 4 lambda minus 1 equal to minus 1 okay okay a j gradient तर a y equal to 8 minus हावे तो एखाने एक्टा minus छोले आश्वे बाइरे okay तो minus half into minus of this equal to minus 1 okay this implies minus minus plus होए जावे उपरे होए जाच्चे 2 lambda minus 4 और निचे होए जाच्चे 8 lambda minus 2 equal to minus 1 एबर आम्र ख्रोस्टिप्लाइ कोरे निचे so एटा होए जावे 2 lambda minus 4 equal to minus 8 lambda minus minus plus 2 so it will become 2 lambda plus 8 lambda and 2 plus 4 so एटा होए एलो 10 lambda is equal to 6 this implies lambda is equal to 6 by 10 so lambda is equal to 3 by 5 2 दी आड़ इवाट कोए गा एबर आम्र की कोर मो दो a lambda माई टा a equation number 3 a equation टा गोश अबाश बाश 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 बाशन Okay, so putting the value of lambda in equation number 3, putting the value of lambda in equation number 3, की छिलो, x plus 2y plus lambda, मने plus 3 by 5, तार whole square, equal to, right hand side छिलो, आमे, x into minus 4 plus 2 lambda, so विटा हुए जबे, x into minus 4 plus 2 into lambda, मने 3 by 5, plus y into minus 1 plus 4 lambda, means 4 into 3 by 5, plus lambda square, छिलो, so it will be, yes, lambda square plus 15 I hope, यह, lambda square plus 15, so we can write here, 15 plus 3 by 5a whole square, okay, इगार एक्टू simplify कुरे दो, एटा हुच्चे second bracket, तो simplify कुरली की दाड़ाबे दापो, एटा हुए जबे, x plus 2y plus 3 by 5 तार whole square, equal to, x into, एटा हुआ जच्चे 5, minus 4 plus 6 by 5, minus 4 plus 6 by 5, yeah, you can do here, minus 4 plus 6 by 5. 5 जो दी एंसेम नो टाज़ मिनस 20 plus 6 that means minus 14 by 5 plus y into 8 अच्छे minus 5 plus 12. 12 minus 5 that is 7 by 5 and this is 15 plus 9 by 25 that means 15 plus 9 by 25 एंसेम अच्छे 25 गुण करे दो 5 जा 25 25, 12, 35, 37 plus 9 that is 484 by 25 okay oh we cannot do also that because we can simply by this x plus 2y plus 3 by 5 whole square equal to 5 common निये नो yes we can do that so it will be 1 upon 5 जोदी common चले आया शें ताहले हूए जाए जामें माइनस 14 x plus 7y plus 4 84 484 by 5 yeah this was 484 m by square plus 15 484 by 5 that I got here okay 7 is also I think it will count because it is divisible by 7 okay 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 no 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 it's not so this implies x plus 2 y plus 3 by 5 whole nichi amra nichi plus minus root over of 1 square plus 2 square okay okay 4 whole square okay 1 square plus 2 square means 2 to the 4 4 plus 1 5 meaning 5 a whole square root 5 a whole square meaning 5 extra y of ys faze omra h a yad 1 upon 5 a yad yahu yad 1 upon 5 right yah e 198, 77 जब 49, 247, no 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 no, 1414 जब 196 जब 196, so it will be 245. So, root over of 245 is extra, तो एह एक्स्ट्रा टो अपुरे लिखे दिला हम 245, जाते केटिंग इक्वल होए जाओ, So, एबार आम्रा जेटा कोर्वो, शेटा की हावे राखो, एटा हावे, x plus 2y plus 3 by 5, divided by 5, plus minus 5, सार होल स्पर, एटा होच्चे 1 upon 25, एखाने होच्चे root over of 245, एटा होच्चे, minus 14x plus 7y, plus 484 by 5, और नीचे होच्चे, plus minus root over of 245, एबार आम्रा जेटा काज होच्चे, आम्रा धोर्बू, धोरे नीचे लेट, y is equals to x plus 2y plus 3 by 5, divided by plus minus 5, एटा होच्चे, plus minus 6, and x is equals to dhorin ichi यंग, 8 out, minus 14x plus 7y plus 484 by 5, divided by plus minus root over of 245, so एबार दार आम्रा जेटा होच्चे, y square is equals to root over of 245 by 25, into x, okay, this implies y square is equals to, एट एके जदी कमन ना, so 245, 5 देटा होच्चे होच्चे, 7, 7, so we can write it as 7 root 5 by 25 x, okay, it represents a parabola, this is our answer, जढाल sites gestern about 1.3, लेदा होचो भेज़ता होच्चे, बार राख सब्गरा स्क्राबदाह, लेदाख वाच्चे, रेदार स्क्रावे स्क्रावे प्लावेबता होच्चे, लेदा होग्चे,